हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्रीम और ointment के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसी कौन-कौन सी ointment और क्रीम है जो कि कॉमनली यूज की जाती है। तो चलिए वन बाय वन करके देखते हैं। सबसे पहले आता है क्लिंडेक ए के नाम से आती है। इसके अंदर होता है क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट। क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट एक एंटीबायोटिक है। इस जेल का यूज किया जाता है, जो ये क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट जेल है, इसका यूज किया जाता है पिंपल्स को ठीक करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा ये क्लिनसोल नाम से भी आती है। तो क्लिनसोल ए और क्लिनडेक ए ये दोनों ही सेम है, दोनों ही पिंपल्स को ठीक करने के लिए यूज की जाती है। दोनों के अंदर होता है क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट जो कि एक एंटीबायोटिक है। आगे बात करते हैं omnigel की। omnigel जो है इसके अंदर लिनसीड ऑयल होता है, डाइक्लोफिनेक होता है, मिथाइल सैलिसिलेट होता है और मेंथोल होता है। omnigel का यूज किया जाता है जैसे कि कोई स्पोर्ट्स पर्सन है, उसको इंजरी हो गई है तो स्पोर्ट्स इंजरी में यूज किया जाता है। पैर में मोच आ गई है उस कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। कोई मसल है वो स्टिफ हो गई है उस कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। गुम चोट के अंदर भी इसको यूज किया जाता है। तो यहाँ पे इसके यूज़ लिखे हुए हैं, पेन, स्प्रेन, स्ट्रेन और स्पोर्ट्स इंजरी के अंदर omnigel का यूज किया जाता है। अब इसके अंदर जो ये साल्ट होते हैं, जैसे लिनसीड ऑयल होता है, ये मसल को रिलैक्स करने का काम करता है। डाइक्लोफेनिक जो होता है वो पेन को भी कम करेगा और स्वेलिंग को भी कम करने का काम करता है। मिथाइल सैलिसिलेट, इसका काम होता है सूजन यानी कि इन्फ्लामेशन यानी कि स्वेलिंग को कम करना, तो ये स्वेलिंग को कम करने का काम करता है। मेंथोल ये पेन को कम करने का काम करता है। तो आपने यहाँ पे देखा होगा जो डाइक्लोफेनिक है वो पेन और स्वेलिंग को कम करेगा, लेकिन जो मिथाइल सैलिसिलेट और मेंथोल है इन ये दोनों भी सेम काम करते हैं, पेन और इन्फ्लामेशन को कम करते हैं। अब ध्यान से समझिएगा, एक तो omnigel आती है, एक डाइक्लोफेनिक जेल आती है, तो दोनों का काम बिल्कुल सेम है। अब इसके अंदर जो ये एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं ये केवल इसके एक्शन को फास्ट करने के लिए ऐड किए हुए होते हैं। तो आप या तो डाइक्लोफेनिक जेल यूज करो या omnigel यूज करो, दोनों का काम बिल्कुल सेम है, ठीक है। आगे आता है soframycin cream. Soframycin cream के अंदर होता है फ्रेमासिटिन, ये एक एंटीबायोटिक होती है। फर्मासिटिन स्किन क्रीम का यूज किया जाता है बैक्टीरियल स्किन इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, जैसे कि घाव है, इन्फेक्टेड हो गया वो, ठीक है, तो उसको ठीक करने के लिए soframycin क्रीम यूज कर सकते हो। कट लग गया है और कट पे क्या है, वो जो कट है वो इन्फेक्टेड हो गया है, तो उस कंडीशन में यूज़ कर सकते हो। और माइनर बर्न्स यानी कि जले हुए पे, लेकिन जला हुआ ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अगर बिल्कुल थोड़ा सा हल्का सा जल गया है, जैसे हाथ टच हो गया हॉट ऑब्जेक्ट से, तो हल्का सा हाथ जल गया है, तो उस कंडीशन के अंदर भी फर्मासिटिन यूज किया जा सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट जो है वो आती है Betadine. आपने ये ज़रूर सुनी होगी, बहुत ही ज़्यादा फेमस ऑइंटमेंट है ये Betadine. अब Betadine के अंदर क्या इंग्रेडिएंट होता है, इसके अंदर पोविडीन आयोडीन होता है। तो पोविडीन आयोडीन से लगभग मतलब बहुत ही कम लोगों को पता होता है कि Betadine के अंदर पोविडीन आयोडीन है, ठीक है। तो कई सारे लोग तो ये समझ लेते हैं कि Betadine क्या है, एक इंग्रेडिएंट है, जबकि Betadine एक ब्रांड नेम है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा फेमस है, इसलिए ये आम से आम लोग लोगों को भी पता होता है। तो जो ये Betadine होता है, ठीक है, इसके अंदर होता है पोविडीन आयोडीन। ये अलग नाम से भी आता है, जैसे cipladine के नाम से भी आता है। तो दोनों ही सेम है। ये जो दोनों हैं इनका यूज किया जाता है इन्फेक्शन से बचाने के लिए। जैसे कट लग गया या फिर घाव लग गया है, उस पर Betadine या फिर cipladine को लगाया जाता है ताकि जो वो कट है और जो वो घाव है वो इन्फेक्शन से बचा रहे, ठीक है। तो ये इसका यूज होता है। नेक्स्ट है Hadensa. इसका यूज किया जाता है पाइल्स को ठीक करने के लिए एनल फिशर में और एनल फिस्टुला में, ठीक है। इसके अंदर तीन इंग्रेडिएंट होते हैं, एक होता है थाइमोल, दूसरा होता है मेंथोल, तीसरा होता है लिग्नोकेन। लिग्नोकेन ये है एक लोकल एनेस्थेटिक जो कि सुन्न करने का काम करता है, ठीक है। जो मेंथोल होता है ये cooling sensation cooling sensation provide करेगा। जो थाइमोल होता है ये इसके पास दो प्रॉपर्टी होती हैं, ये एंटीसेप्टिक भी होता है और एनेस्थेटिक भी होता है, ठीक है। तो इसका यूज किया जाता है पाइल्स के अंदर, फिशर के अंदर और एनल फिस्टुला के अंदर, और इसके अंदर ये तीन इंग्रेडिएंट होते हैं, ओके। आगे आती है हमारी Boroline क्रीम। जो ये Boroline क्रीम है इसके अंदर बोरिक एसिड होता है, जिंक ऑक्साइड होता है और एनहाइड्रस लेनोलिन होता है। बोरिक एसिड और जिंक ऑक्साइड ये एंटीसेप्टिक एजेंट होते हैं। एनहाइड्रस लेनोलिन ये मॉइस्चराइजर का काम करती है, ठीक है। तो Boroline क्रीम का यूज किया जाता है, जैसे एडिया फटी हुई होती हैं तो वहाँ पे यूज किया जाता है, होठ फट फट जाते हैं सर्दियों के अंदर तो वहाँ भी Boroline का यूज किया जाता है, ठीक है। स्किन रैशेज के अंदर भी जो Boroline है उसका यूज किया जाता है। तो ये थी Boroline. आगे आता है clobetasol प्रोपेनेट। जो ये क्रीम है ये इसका ब्रांड नेम है लोबेट। तो लोबेट जो ये क्रीम है इसके अंदर जो साल्ट है, जो इंग्रेडिएंट है वो होता है clobetasol. तो जो ये clobetasol है ये स्टीरॉयड होता है। इसका यूज किया जाता है रैशेज के अंदर, ईचिंग के अंदर और स्किन रेडनेस के अंदर। जैसे खाज खुजली हो गई है, ठीक है, या फिर स्किन रेड रेड हो गई है, तो उस सिचुएशन के अंदर clobetasol क्रीम का यूज किया जाता है। नेक्स्ट जो क्रीम आती है वो आती है Betnovate N के नाम से। इसके अंदर बीटामिथासोन होता है और नियोमाइसिन होता है। बीटामेथासोन एक स्टीरोइड होता है और जो ये नियोमाइसिन है ये एक एंटीबायोटिक है। तो Betnovate N का जो यूज है वो किया जाता है स्किन कंडीशंस को ठीक करने के लिए। स्किन कंडीशंस जैसे कि एक्जिमा को ठीक करने के लिए, सोराइसिस को ठीक करने के लिए। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये सोराइसिस की कंडीशन है जिसके अंदर जो स्कैल्प है वो बहुत ज़्यादा ड्राई और ईची हो जाती है, तो इन कंडीशंस के अंदर इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है benzoyl peroxide जेल। तो इस जेल का यूज किया जाता है पिंपल्स को ठीक करने के लिए, माइल्ड टू मॉडरेट एक्नी को ठीक करने के लिए, ठीक है। आगे है कैंडिड टोटल प्लस। इसके अंदर तीन साल्ट होते हैं, एक होता है मिकोनाजोल, एक होता है नियोमाइसिन, एक होता है clobetasol. तो clobetasol तो मैंने आपको बताया ये एक स्टीरोइड है, नियोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है और मिकोनाजोल है ये एक एंटी फंगल ड्रग है। तो जो ये कैंडिड टोटल है इनका यूज किया जाता है कहाँ पे, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए और फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए। जैसे कि दाद है, खुजली हो गई है, है ना, तो उस कंडीशन के अंदर इसका यूज किया जाता है। ओके, आगे है परमाइट के नाम से आती है ये क्रीम। इसके अंदर होता है permethrin, है ना। तो permethrin एक एंटी पैरासिटिक ड्रग है। इसका यूज कहाँ किया जाता है, जैसे छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, उसको क्या है वो जो स्किन पे है ना वो ईचिंग कोज कर देते हैं। उनको अगर मैं नाम होता है उनका माइट्स, तो माइट्स की वजह से ना स्किन पे ईचिंग होती है, ऐसे ऐसे स्किन हो जाती है। तो जो वो माइट्स हैं वो क्या होते हैं, पैरासाइट होते हैं। तो जो permethrin है उन माइट्स को किल करने के लिए यूज की जाती है। तो permethrin का यूज कहाँ पे कर सकते हैं, माइट्स की वजह से अगर स्किन पे खाज खुजली हो गई है तो उस कंडीशन के अंदर permethrin क्रीम का यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्रीम जो है वो है लुलिकैन के नाम से। इसके अंदर है लुलिकोनाजोल। ये एक एंटी फंगल क्रीम है, ठीक है। जैसे दाद है या फिर खाज खुजली ज़्यादा हो रही है तो ये मतलब फंगल इन्फेक्शन हो गया ना, उसको ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे आपको यहाँ पे पिक्चर के अंदर भी दिख रहा होगा। आगे जो क्रीम आती है वो आती है बर्नोल के नाम से, ठीक है। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर दो साल्ट हैं, एक तो है अमीना अमीनाक्रीन और एक है सेट्रीमाइड। तो जो ये अमीनाक्रीन है ये एंटी माइक्रोबियल भी है और एंटीसेप्टिक भी है, और जो ये सेंट्रीमाइड है ये एंटीबैक्टीरियल है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये फर्स्ट डिग्री बर्न के अंदर अगर जला हुआ होता है ना, और कैसा जो ये बर्न है ना वो तीन तरीके का होता है, first degree, second degree, third degree. तो फर्स्ट डिग्री बर्न, अब वो फर्स्ट डिग्री बर्न क्या होता है, जैसे कि हॉट ऑब्जेक्ट पर हाथ लग जाए आपका, उससे आपका हाथ जल जाए, है ना, या फिर बॉडी का कोई भी हिस्सा हॉट ऑब्जेक्ट से टच हो जाए और वो जो बॉडी पार्ट है वो जल जाए, तो उस कंडीशन में बर्नोल का यूज़ कर सकते हैं। या फिर गर्म जो हॉट फ्लूइड है, जैसे गर्म पानी है, गर्म ऑयल है, वो हाथ पे गिर जाए, पैर पे गिर जाए, तो वो होता है फर्स्ट डिग्री बर्न। तो फर्स्ट डिग्री बर्न के अंदर जो ये burnol cream है इसका यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये थी हमारी burnol cream. आगे आती है lomela cream, लोमेला नाम से। इसके अंदर तीन साल्ट होते हैं, एक होता है हाइड्रोक्विनोन, एक होता है ट्रेटिनोइन और एक होता है मोमिटे मोमेटासोन। ये जो मोमेटासोन है ये स्टीरोइड होता है, ट्रेटिनोइन है ये रेटिनोइड होता है, और जो ये हाइड्रोक्विनोन है ये एक डी पिगमेंटिंग एजेंट होता है। जो ये lomela cream है इसका यूज किया जाता है जो स्किन पर अगर डार्क पैच हो गए हैं, ऐसे ऐसे हाइपर पिगमेंटेशन की वजह से स्किन पे डार्क पैचेज हो जाते हैं, जैसा आप यहाँ पे पिक्चर के अंदर देख रहे हो, तो इन डार्क पैचेज को ठीक करने के लिए lomela cream जो है उसका यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये इसका यूज हो गया। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको कई सारी क्रीम और ointment के बारे में बताया। ठीक है, मैंने यहाँ पे आपको वो सब ब्रांड्स के बारे में बताया जो कि ज़्यादातर फेमस हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस जो ब्रांड नेम है ना, वो ब्रांड नेम के बारे में बताया, और जो इनके इंग्रेडिएंट है उनके बारे में भी मैंने आपको डिटेल में बता दिया। ठीक है, तो ब्रांड नेम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको केवल इंग्रेडिएंट देखना है और आपको पता होना चाहिए ये इंग्रेडिएंट कहाँ पे यूज़ आएगा। तो आप किसी भी ब्रांड नेम की क्रीम या ointment यूज कर सकते हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस ब्रांड नेम की यूज़ करोगे। ये जस्ट एग्जांपल मैंने इसलिए लिए क्योंकि ये फेमस है, आपने कहीं ना कहीं इनको सुना हुआ होगा। ठीक है, तो बाकी एक और बात ये है कि आपको ये जो creams है ये डॉक्टर से सलाह लेकर ही यूज़ करनी है, ऐसे वैसे यूज़ नहीं करनी है। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसके अंदर हमने बात की different type of cream and ointment के बारे में। आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।